नमस्कार, एक बार नए अपडेट के साथ फिर से आप सभी के सामने हाजिर है LAKSHANSH COACHINGCLASSES से मैं हूं भूमेंद्र कुमार देवांगन और आज हम बात करने वाले हैं कि रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी में आपकी अभी परीक्षा प्रारंभ नहीं हुई है, लेकिन फिर भी यहाँ पर तय कर दिया गया है कि कब से आपके रिजल्ट आने तैयार हो जाएंगे। तो बात करेंगे इस पूरे वीडियो में रिजल्ट संबंधी, लेकिन उससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन करके सभी तक शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि एकमात्र ऐसा चैनल जो आपको सही सटीक और समय पर आपको जानकारी प्रदान करता है। इन सभी ग्रुप के माध्यम से आप इंफॉर्मेशन को जल्द से जल्द प्राप्त कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। चलिए बात कर लेते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, इस साल अप्रैल में ही रविशंकर विश्वविद्यालय का पहला रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, वो भी कौन से कोर्स का ये भी दिया हुआ है। तो इस बार फास्ट रिजल्ट आ रहा है क्योंकि, और यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि कुलपति जो है बदल चुके हैं, तो और रिजल्ट और इसके साथ साथ समस्त कार्य जो पीआरएसयू के हैं काफ़ी अच्छा किया गया है। तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं, इस साल अप्रैल में ही रविशंकर विश्वविद्यालय का पहला रिजल्ट आने की संभावना है और सबसे पहले बीकॉम का रिजल्ट जारी करने की बात हो रही है। कुल सचिव जी ने यहाँ पर कहा है कि सेंट्रलाइज्ड मूल्यांकन का काफ़ी फायदा मिल रहा है। अब सेंट्रलाइज्ड मूल्यांकन होता क्या है तो आप सभी को बता दें कि पहले जो आपका जो पेपर होता था वो चेकर के पास चेक होने के लिए जाता था, फिर वापस भी यूनिवर्सिटी आके उस पर वर्क होता था। लेकिन अब ऐसा है कि वहाँ पर एक मूल्यांकन केंद्र बना दिया गया है जहाँ पर सभी चेकर जो होते हैं वहाँ की ड्यूटी लगी रहती है और उनको आपका आंसर शीट जो है कॉलेज से जो आया रहता है उसको प्रोवाइड कर दिया जाता है और प्रत्येक चेकर के पास क्वांटिटी लिमिटेड रहती है जिसको चेक करना होता है। तो एक दिन में उतना पेपर चेक करके वहीं पर ही सबमिट करके जाना रहता है। तो इस प्रकार समय सारणी जो मार्च में चालू हो रही है आपकी परीक्षा, और अप्रैल के अंतिम सप्ताह में पहला रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, यहाँ पर यह बताया जा रहा है। और पाँच मार्च से परीक्षा शुरू होगी, लेकिन बीकॉम की परीक्षाएं सबसे पहले खत्म हो रही है, इसलिए उन्हीं का ही परीक्षा परिणाम घोषित करने का यहाँ पर फोकस कर रहा है। छः मार्च से मूल्यांकन हो रहा है। आप सभी को बता दें, आप पाँच मार्च से परीक्षा, वार्षिक परीक्षा स्टार्ट हो रही है और छः तारीख अर्थात दूसरे दिन से ही यहाँ पर चेकिंग स्टार्ट हो जाएगा आपके ए, आंसर शीट की। तो गड़बड़ी की आशंका कम हो गई है। पहली बार ऐसा है कि इतना जल्द रिजल्ट आएगा और इतनी जल्दी जो है यहाँ पर आंसर शीट आपका चेकिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो काफ़ी यहाँ पर जो है बहुत अच्छा प्रयास यहाँ पर पीआरएसयू के द्वारा साठ कॉपी मैंने बताया था यहाँ पर कि जांचने के लिए जो है उनको साठ कॉपी जांच सकता है एक दिन में। तो एक दिन में किसी चेकर को साठ कॉपी मिलती है अगर वो कम करते हैं तो ठीक है, लेकिन अगर ज़्यादा करना चाहे तो साठ से नहीं कर सकते, ज़्यादा मैक्सिमम रहता है। और एक कॉपी का पंद्रह रुपये उनको दिया जाता है। तो ये यहाँ पर तय करके पीआरएसयू ने रखा है। इससे क्या होता है कि सभी को पता है रहेगा कि साठ ही पेपर चेक कर सकते हैं वो, तो उस हिसाब से पर आंसर सीट में वे ध्यान देकर बिना किसी भेदभाव के आपका पेपर चेक करेंगे। तो सेमेस्टर के भी रिजल्ट फटाफट आ रहे हैं, मैं लगातार ग्रुप में अपडेट कर रहा हूं और जो है इसी तरह अपडेट आपको मिलता रहेगा। और आगे हम बात करने वाले हैं आपके एडमिट कार्ड की, उसके बाद परीक्षाओं की बात करेंगे, लेकिन चैनल पर बने रहिएगा उसके लिए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, सभी तक शेयर मत शेयर करना भूल ना भूलिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट अपडेट में आप सभी को फिर से प्राप्त होगी।